आपने गौर किया होगा, चीन उन्हीं देशों को अपने साथ रखता है जो ज़रूरत पड़ने पर चीन की हाँ में हाँ मिला सके। उसने बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव में भी यही किया है और अब वो ब्रिक्स में भी ऐसा ही कुछ करने की फिराक में है। यहाँ ब्रिक्स की बात करें तो आज के समय में ब्रिक्स दुनिया में मजबूती से उभरता हुआ संगठन है और जिस तरह ब्रिक्स का प्रभाव आगे बढ़ रहा है, उसने जी ट्वेंटी से लेकर नाटो देशों तक में हलचल मचा दी है और दुनिया में कई देश हैं जो अब ब्रिक्स से जुड़ना चाहते हैं। वजह साफ है, अमेरिका और अमेरिकी डॉलर के चलते दुनिया के ज़्यादातर देश समझ चुके हैं कि ब्रिक्स ही इसका तोड़ है। वहीं अब चीन इसमें नया एंगल ला रहा है, जिसमें चीन ब्रिक्स के विस्तार पर जोर दे रहा है। वहीं शी जिनपिंग की मंशा है कि एससीओ की तरह ब्रिक्स में अपने पसंदीदा देशों को शामिल करना है, जिसमें चीन की मंशा ब्रिक्स में अपने करीबी देशों को शामिल करके नया वर्ल्ड ऑर्डर बनाने की है, जो कि एंटी अमेरिका प्रोपेगेंडा में ड्रैगन को खुलकर साथ देंगे। वहीं अगस्त में ब्रिक्स समिट साउथ अफ्रीका में होने जा रही है, जहां चीन इसकी पूरी तैयारी कर चुका है कि उसके चुने हुए देश इस समूह का हिस्सा बने, जिसमें हाल ही में चीन के कहने पर सऊदी अरब, इंडोनेशिया और मिस्र ने ब्रिक्स की सदस्यता के लिए आवेदन किया है। आपको इंडोनेशिया और चीन के बारे में बता दें कि इन दोनों देशों के संबंध कुछ खास नहीं है, जिसमें ये दोनों ही देश साउथ चाइना सी को लेकर बीच-बीच में एक दूसरे पर हावी होते रहते हैं। और अगर ब्रिक्स में ऐसे ही देशों की एंट्री होती है तो चीन अपना प्रभाव आसानी से इन देशों पर बनाता हुआ दिखाई देगा। वहीं इसको लेकर भारत और ब्राजील ने चीन की इन कोशिशों का खुलकर विरोध किया है, क्योंकि अगर एक बार ब्रिक्स का विस्तार हुआ तो चीन इसका गलत इस्तेमाल करते हुए अपना फायदा चमकाता हुआ दिखाई देगा, जिसमें सीधे-सीधे ब्रिक्स नाटो और बाकी बड़े संगठनों की नज़र में आता दिखाई देगा। और फिर ये सोचा जाएगा कि ब्रिक्स को नाटो और बाकी बड़े संगठनों के खिलाफ बनाया जा रहा है, तो एक तरह से ब्रिक्स की गुडविल खराब होती दिखाई देगी, जो भारत कतई नहीं चाहता है। यही कारण है ब्राजील भारत के साथ मिलकर चीन को उसकी जगह दिखाने की प्लानिंग में है। वहीं चीन को जहां भारत ब्राजील के साथ मिलकर मजा चखाने की फिराक में है, तो वहीं दूसरी तरफ भारत Singapore के साथ बड़ी डील को अंजाम तक पहुंचा के चीन को बड़ा झटका दे गया है। दरअसल हाल ही में भारत में बने हुए कंटेनरों को Singapore ने अपने बेड़े में शामिल कर लिया है और ये खास इसलिए भी है क्योंकि कंटेनर निर्माण को लेकर चीन अब भी एक बड़ी जगह बनाए हुए है, पर भारत अब कंटेनर निर्माण में कूद चुका है। साथ ही सरकार भी जल्दी इसमें अपनी पीएलआई को भी पूरी ताकत से झोंकने के विचार में है, जिसमें अब भारत देश में ही उस स्टील का निर्माण भी कर रहा है जिससे कंटेनर बनाए जाते हैं। कुल मिलाकर भारत ने पूरी सप्लाई चेन को ही भारत में विकसित कर लिया है, जिसमें टाटा भी अपनी बड़ी भूमिका में है। और जो Singapore का ऑर्डर पूरा किया गया है उसमें उन कंटेनरों को खास कॉटन स्टील से बनाया गया है। आपको बता दें कि इन कंटेनरों का निर्माण अहमदाबाद बेस्ड सिमकॉम ने किया है। वहीं जिस तरह भारत ने अभी शुरुआत की है उसको देखते हुए यही लगता है कि Singapore की कंपनी की तरफ से इस तरह के और ऑर्डर भारत को मिलते हुए दिखाई देंगे।
आपको बता दें कि चीन अब भी कंटेनर को लेकर अपना दबदबा बनाए हुए है और चीन की इस बढ़ती पहुंच को भारत चुनौती देने में लगा है और Singapore द्वारा दिया गया यह ऑर्डर चीन के बढ़ते प्रभाव को कम करने में बड़ी भूमिका निभाता हुआ दिखाई देगा, जिसमें भारत एक बेहतर विकल्प बनकर सामने आ रहा है। वहीं कंटेनर को लेकर भारत की ये शुरुआत पाँच ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था हासिल करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता हुआ दिखाई देगा। अगर देश में ऐसे ही कंटेनर तैयार किए जाते रहेंगे तो इस क्षेत्र में विदेशों से आयात पर निर्भरता कम होगी। साथ ही माल ढुलाई के लिए हमेशा पर्याप्त कंटेनर मौजूद रहेंगे, जिससे समय और पैसा दोनों की ही बचत होगी। कुल मिलाकर Singapore से भारत को ये ऑर्डर नए रास्ते का निर्माण कर चुका है।